नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका पुनः स्वागत है। आज मैं आप लोगों को, को कोई आ, सर्विस की इंफॉर्मेशन नहीं बल्कि कुछ स्टडी मटेरियल लाया हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सामान्य अध्ययन में में सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, तो फिर polity और करंट अफेयर्स, स्पोर्ट्स वगैरह सब कुछ आपको अगर पकड़ बनानी है तो सभी पोर्शन को आपको पढ़ना होगा। दोस्तों इसी क्रम में आज हम लोग बात करेंगे संविधान और राज व्यवस्था में। संविधान और राज व्यवस्था में खास तौर से हम लोग बात करेंगे जो प्रमुख संविधान संशोधन हुए हैं। संविधान संशोधन से तो हमेशा कुछ न कुछ प्रश्न पूछे ही जाते हैं, जैसे कि अभी हाल ही में कौन सा संविधान संशोधन हुआ है, या कुछ ऐसे बहुत बड़े संविधान संशोधन जिससे पूरे देश प्रभावित हुआ है। तो आइए दोस्तों आज हम लोग बात करते हैं संविधान संशोधनों की। हाँ दोस्तों, ये पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत संविधान संशोधन किया जा सकता है? तो दोस्तों इसमें विकल्प दिया है तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ साठ, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ बावन। दोस्तों इसका जो उत्तर होगा वो तीन सौ अड़सठ होगा। ये प्रश्न बहुत बार आया, ये I S pre दो हज़ार तीन में आया है, U P P C S में दो हज़ार सात में आया है। तो दोस्तों इसका उत्तर है तीन सौ अड़सठ। संसद की संविधान संशोधन की शक्ति और उसके लिए जो प्रक्रिया संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में वर्णित है कि इसको जो है अलग-अलग दोनों सदनों से पारित होना जरूरी होता है। तो दोस्तों ये जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ इसका सही आंसर है। अब आप बात करते हैं ये जो है अब ये हाल ही में हुआ है जीएसटी। जीएसटी किस संविधान संशोधन से संबंधित है? निन्यानवेवां, एक सौ इक्कीसवां संविधान संशोधन, एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन और चौरानवेवां संविधान संशोधन। तो दोस्तों ये एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन है। ये एक जुलाई 2017 से जीएसटी पूरे देश में लागू हो गया। अगर कभी ये पूछा जाए कि जीएसटी कब लागू हुआ तो 1 जुलाई 2017 से ये पूरे देश में लागू हो गया। दोस्तों जीएसटी से संबंधित और भी प्रश्न है, कुछ भी पूछा जा सकता है कि जैसे भारत में जीएसटी को लागू करने का सुझाव किसने दिया था, तो विजय केलकर ने दिया था। जीएसटी का बिल जो प्रारूप करने वाली समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे, तो असीम दास गुप्ता थे। हाँ, एक और संविधान से संबंधित प्रश्न जीएसटी, जीएसटी का ही है कि जीएसटी परिषद का गठन जो है ये किस अनुच्छेद के तहत हुआ है। तो दोस्तों जीएसटी परिषद का जो गठन हुआ है वो दो सौ उन्यासी टू सेवन नाइन ए के तहत जीएसटी का गठन किया गया है, जीएसटी परिषद का गठन किया गया है। ये दोस्तों एक सौ बाईसवां और एक सौ एक क्रम के हिसाब से जो है एक सौ एक और वैसे एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन है। दोस्तों आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 143 जो है ये राष्ट्रपति को विधि या तथ्य के व्यापक महत्व के जो प्रश्न होते हैं उसमें उच्च न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है। अब दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधानेतर संस्था है? तो दोस्तों संविधान से इतर जो संस्था है, ये प्रश्न आपको लोगों को तो पता ही होगा कि, कि नीति आयोग योजना आयोग की जगह आ, आया है। तो ना तो योजना आयोग का संविधान में कोई उल्लेख था और ना ही नीति आयोग का संविधान में कोई उल्लेख है। ये मंत्रिपरिषद ने इसको बनाया, मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद ने, तो उसी से ये लागू हुआ है। वित्त आयोग भी संविधान में है, निर्वाचन आयोग भी संविधान में है, अंतर्राष्ट्रीय परिषद भी संविधान में दिया हुआ है। तो दोस्तों ये जो है नीति आयोग संविधानेतर संस्था, मतलब संविधान से इतर संस्था है, और नीति आयोग जो है ये 1 जनवरी 2015 से स्थापित किया गया था योजना आयोग की जगह। तो ये डेट याद रखिए, 1 जनवरी 2015। दोस्तों आइए बात करते हैं दूसरे प्रश्न की। हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चूँकि इम्पॉर्टेंट वही है कि जो सबसे पहला, सबसे बड़ा, सबसे अंतिम, सबसे अधिक बार, इस तरीके के प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो देखिए ये है संविधान का प्रथम संशोधन। संविधान का प्रथम संशोधन किससे संबंधित था? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। देश की सुरक्षा से, प्रधानमंत्री की सुरक्षा से, कुछ राज्यों में किए गए कृषि भूमि में सुधारों से, या अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से संबंधित था। तो दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में ये संशोधन हुआ था, ये आ, कुछ राज्यों में कृषि भूमि सुधारों से था, कृषि और कृषि भूमि सुधारों से था। दोस्तों इसमें जो है अनुच्छेद 31 का का 31 के खा और नवी अनुसूची को इसमें शामिल किया गया था। नवी अनुसूची एक ऐसी अनुसूची बनाई गई थी जिसमें अगर कोई कानून डाल दिया जाएगा तो उसको वो न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। अगर कभी ये पूछा जाए कि नवी अनुसूची किस संविधान संशोधन से स्थापित की गई तो उसका भी उत्तर यही होगा कि प्रथम संविधान संशोधन। अब अगला प्रश्न है, छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावित शिक्षा का अधिकार किस वर्ष लागू हुआ? दोस्तों विकल्प में है 2002, 2004, 2008 और 2010 से। तो दोस्तों इसका जो उत्तर है ये 2010 से है। छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावित जो शिक्षा का अधिकार था वो 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया। और ये जो संशोधन हुआ था वो अनुच्छेद 21 में 21 का या 21 ए उसमें जोड़ा गया था, जिसमें 6 से लेकर के 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दिया गया था। दोस्तों इसको, इस अधिनियम को अनुमति तो 2002 में ही मिल गई थी राष्ट्रपति से, लेकिन ये लागू 2010 से हुआ था। अब आइए अगले प्रश्न की बात करते हैं। किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदाताओं की उम्र 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो दोस्तों इसमें जो विकल्प हैं इकसठवां, बासठवां, तिरसठवां और चौंसठवां। दोस्तों ये प्रश्न बहुत बार आया है और सभी एग्जाम में आता है, यूपी पुलिस, एलटी ग्रेड और रेलवे, बैंक पीओ, pcs में भी कई बार पूछा गया है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदाताओं की उम्र 21 से घटाकर 18 वर्ष की गई है। दोस्तों इसका उत्तर इकसठवां संविधान संशोधन है जो 1988 में हुआ था और ये जो प्रभावी हुआ था ये 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी से ये प्रभावी हो गया था। तो ये हो गया। अब अगला प्रश्न की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान संशोधन मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मौलिक कर्तव्य बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन, छियालीसवां संविधान संशोधन और पचासवां संविधान संशोधन। दोस्तों भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का जो समावेश है वो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हुआ था। ये 1976 में हुआ था और एक समिति थी स्वर्ण सिंह समिति, उसने इसकी सिफारिश की थी कि कुछ मौलिक कर्तव्य भी होने चाहिए और ये जो मौलिक कर्तव्य हैं अनुच्छेद इक्यावन के का या इक्यावन के ए में दिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य पहले 10 थे, अब एक और हो गया है तो मौलिक कर्तव्य 11 हैं। तो कुल ग्यारह, ग्यारह मौलिक कर्तव्य जो हैं ये बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़े गए थे सरदार स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा। अब अगला प्रश्न है, संविधान के किस संशोधन द्वारा केंद्रीय मंत्रियों की संख्या जो लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% पर सीमित कर दी गई है? तो दोस्तों इसके इसमें विकल्प हैं इक्यानवेवां संशोधन, बानवेवां संविधान संशोधन, नब्बेवां संविधान संशोधन या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों पहले क्या था कि 2003 तक, उसके पहले तक असीमित मंत्री कोई भी सरकार बना सकती थी। तब ये 2003 में इक्यानवेवां संविधान संशोधन लाया गया, जिसमें जो है अनुच्छेद 15, अनुच्छेद एक और 10वीं अनुसूची में संशोधन किया गया और ये नियम बनाया गया कि लोकसभा और विधानसभा इन दोनों में जो टोटल सदस्य होते हैं उसका 15% अधिकतम ही मंत्री बनाए जा सकते हैं। तो दोस्तों इसको याद रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये I S P 2007 में आया था, लोअर में भी आया था और कई बार पूछा गया है। तो आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा एक संशोधन संघ शासित प्रदेश दिल्ली को राष्ट्रीय राज्य का राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में परिवर्तित करता है? इसमें जो विकल्प हैं वो उनहत्तरवां संविधान संशोधन, सत्तरवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन और चौहत्तरवां संविधान संशोधन। तो दोस्तों ये जो है इस संविधान के उनहत्तरवें संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया गया। तो इसमें जो है इसका उत्तर ये उनहत्तरवां संविधान संशोधन हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित निम्नलिखित संविधान संशोधनों में से किसके द्वारा पहली बार संविधान में दल बदल विरोधी प्रावधान किया गया? चौवनवां संविधान संशोधन, तिरपनवां संविधान संशोधन, बावनवां संविधान संशोधन और इक्यावनवां संविधान संशोधन। तो दोस्तों जो है इसका उत्तर होगा बा बावनवां संविधान संशोधन। दोस्तों ये जो संशोधन हुआ था ये 1985 में हुआ था। ये विधानसभा के लिए मुख्यतः था कि देश में किसी भी विधानसभा में जो है दल बदल नहीं हो पाएगा, उसके कड़े प्रावधान किए गए थे। उसके बाद में फिर इक्यानवेवां संविधान संशोधन भी लाया गया था जो लोकसभा के लिए था। तो याद रखिएगा कि जो बावनवां संविधान संशोधन दल बदल से संबंधित था, बावनवां वो विधान विधानसभा के लिए था, और जो इक्यानवेवां संविधान संशोधन था दल बदल का वो लोकसभा के लिए था, ताकि कोई दल बदल न कर पाए और उस पर रोक लगे। और ये जो इक्यानवेवां संविधान संशोधन था ये 2003 में हुआ था इक्यानवेवां, और जो बावनवां 52 संविधान संशोधन जो हुआ था वो 1985 में हुआ था। तो दोस्तों इसका उत्तर जो है ये पहली बार चूंकि बात की गई है इसलिए इसका उत्तर बावनवां संविधान संशोधन 1985 होगा। अब अगला प्रश्न है, सिक्किम एक नया राज्य बना तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, चौंतीसवां संविधान संशोधन के द्वारा, पैंतीसवां संविधान संशोधन के द्वारा, छत्तीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। दोस्तों एक बात बता दें कि ये जीएस का मैं अब दो या तीन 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 दिन में एक वीडियो बनाऊंगा। तो इसी तरीके के अच्छे वीडियो प्राप्त करने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, और अगर पसंद आता है तो आप लोग लाइक भी करें। अगर कोई सुझाव आता है तो कमेंट में अवश्य लिखें। तो दोस्तों आइए हम लोग बात करते हैं कि सिक्किम सिक्किम को एक नया राज्य बनाया गया था। दोस्तों ये छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा बनाया गया था। सिक्किम को नया नया राज्य उन्नीस सौ पचहत्तर में इसको किया गया था। तो इसको याद रखिएगा कि 1975 में जो है ये संशोधन लागू हुआ था, और ये सिक्किम जो है ये भारत का बाईसवां राज्य बन गया था।